तो चलिए लेकर के चलते हैं एक बार फिर से हम आप लोगों को Metro Construction की तरफ तो आज हम शुरू करते हैं CSGM Metro Station से तो यह जो देख रहे हैं आप लोग यह है CSGM Metro Station मतलब चत्रपती साहुजी महराज हमारी यूनिवर्स्टी कानपूर की तो आज हम वहां से आप लोगों को दिखात यह देखिए और इदर ऊपर टीन शेट वगरा भी पढ़ चुका है और यह है हमारी यूनिवस्टी तो चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप लोग भी हमारे साथ साथ चलिए और वीडियो को इंजॉय करिए बिल्कुल भी इसकी मत करिए क्योंकि बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो हैं ये वाले तो वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए पूरा देखिए तो चलिए अब हम चलते हैं आगे की तरफ और ये है हमारा बग्या क्रॉसिंग मेट्रोजेशन जो की फिलाल अपनों को दिख रहा है तो इसमें देखिए यहां के तीन पिलर्स वगएरा इनको डॉटेट कर रखा है इस पे कोई भी अभी पेंटिंग वगएरा नहीं की है और इसमें ये देखिए स्टेयर्स वगएरा कम्पलीट हो चुके और यहां पे अभी स्टेयर्स वगएरा नहीं बनी है बस साइड में स्टेयर का स्ट्रक्चर वगएरा कुछ अभी तैयार कर रहे थे और ये देखिए मैं आपनों को रोट साइड वी थोड़ा बहुत दे रही हूँ बहुत जादा नहीं दे रही हूँ तो चले चलते हैं हम अब अपने next metro station की तरफ जो किया है हमारा कल्यानपूर metro station तो देखते हैं उसका latest update क्या है तो ये दिखे फिलहाल तो कल्यानपूर metro station दूर से तो बहुत ही खुब सूरत लग रहा है अभी कल्यानपूर metro station पर ये देखिए और बादल भी आजा रहे तो अभी तो बादल आगे बहुत तेजी से फता नी कब बारी शोना शुरू हो जाए तो फिलाल में बहुत जगी हूँ यह कल्यानपूर मेट्रोशिशन और मैंने आप लोगों को पीछे जो दिखाया है वो है CSGM University CSGM University से मैंने शुरू किया है तो CSGM मतलब हमारी चैतरपति साओ जी यूनिवस्टी और बग्या क्रॉसिंग उसके बाद में कल्यानपूर मेट्रोशिशन पर हूँ तो मैं दिखाती हूं कि कल्यानपूर मेट्रोशिशन का अभी फिलाल में कितना काम हुआ है मतलब काफी अच्छा लग रहा है देखे बहुत खुशी हो रही है कि बहुत जल्दी अल्दी कानपूर में मेट्रो का काम चल रहा है और जैसा कि प्रोजेक्ट के एकॉर्डिंग ना इन लोगों को कुछ सेप्टेंबर या उक्टूबर में ट्राइल लेना था तो शायद लोग ना सेप्टेंबर या उक्टूबर तो लेकिन हां नॉवंबर तक शायद ले लेंगे एंड जैनवरी 2022 से शुरू कर देंगे आम जनता के लिए मतलब हम सब लोगों के लिए जैनवरी से शुरू हो जाएगी तो मैं दिखाती हूं पहला अभी आउटर वियू जब हम क देख पा रहे हैं यह मतलब कल्यानपूर मेट्रो इस्टेशन का इस्टेयर है और वो देखे कल्यानपूर वेटिंग रूम मतलब वुझे टीन शेट पड़ा हुआ है मैं आप लोगों को जूम करके दिखाती हूं यह देखिए यह प्लैट्फॉम नंबर एक लिखा हुआ ह अर ऐसे दिखा सकते हैं पास से भी तरो सेधे हैं को यह देखिए यह कल्यानपूरिन का रेल्वी ट्रैक है और यह है मैं कहल्यानपूर मेट्रो-स्टेशन की स्टेयर से कंप्लीट हो देखिए पत्थर विछा चुके हैं इसकंब ग्रिलिंग गर्वी इसन में लाल रुपर तो यह देख रहे हैं आप लोग यह जो इस्टील का टीन शेट वगरा भी लगा दिया है और यह नहीं लोगों ने पुताई वगरा भी अच्छा से कर रखें लोगों ने मतलब यह वाइट वगरा भी करी रखा है और हां आप लोगों को मैं बता दूँ तो फिलाल तो कुछ ऐसा दिखता है कल्यानपूर मेट्रो इस्टेशन का आउटर व्यू और काम चल रहा है अभी तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ यहाँ पर यह देखिए कैसे यह लोग वाइट वाश वगरा करते हैं कैसे पुताई वगरा करते हैं तो वो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को यह देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूँ देख पा रहे हूं के शायद आप लोग न वह इक इतनी ऊची से मशीन है और मशीन के ऊपर खड़े हो करके यह दो लोग ना पेंटिंग वगरा कर रहे हैं और यह देख पा रहे हैं मतलब अल्मोस्ट मैट्रो इस्टूशन व गार काम कम्प्लिट हो चुका है और नहीं अगर कम्प्लिट हुआ तो हो रहा है मतलब कहीं न जई तो मैं चल रहे हूं अभी यह कल्यान्पूर मेट्रो स्टेशन के refer at Living location का बीव है तो ऐसा दिखता है कुछ मतलब इतना क्लीनप हो चुका इतनी अच्छी से फेनिशिंग वगएरा कर दिया इन लोगों ने अब चलते हैं हम आयाइटी मेट्रो इस्टूशन के तरह और हाँ एक बात हो मैं बता दू आप लोगों को कि कल्यानपुर और आयाइटी मेट्रो इस् अब जाना तो उसके लिया तो उसका आपडेट आप लोगों को मिले बिना क्यूंकि उपर अभी ऑब नी करेंगे जाना और कभी नहीं अलाउट करेंगे जाना यह लोग चाहिद क्योंकि उसके लिए सेप्टि जैकट और हैलमट वगरा बहुत जरूरी होता है इसलिए लेक कि समझ आ गया होगा जानकारी अच्छी लगी होगी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक बनता है लाइक कर दीजिए तो यह देखे यह है कल्यानपूर मेट्रो इंस्ट्रिशन का आउटर व्यू जब हम आयाइटी की तरफ से रावतपूर की तरफ आते हैं और बहुत ही जा रही होगी इन्होंने न कुछ नेचर वगेरा को दिखाया है यह देखे वो हमें लगता कानपूर का ही कोई बहुत अच्छा इन्होंने मतलब पिक्चर लिया हुआ है क्योंकि नाव और मंदिर वगेरा दिखाया है या फिर जो भी हो मुझे अगर नहीं समझा रहा है या फिर मैं अगर गलत बोल रहीं तो आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताएगा तो कुछ ऐसा है यह जो हम IAT से कल्यानपूर की तरफ आते हैं तो वहां का आउटर व्यू उधर का आउटर व्यू तो यह है कल्यानपूर मेट्रो इस्टीशन तो आई होप कि आप लोग पसंद आया होगा अच्छा भी लगा होगा और यह देख रहे हैं ना उपर यह सिगनल वगएरा काम शुरू हो गया है यह देखिए मतलब सिगनल वगएरा भी इन्होंने यह एजिस्ट कर दिये हैं लेकर भी लाइटिंग वाइटिंग तो नहीं लगाई है और यह जो देख रहे हैं आप लोग यह सारा लाइक्ट्रिक का ही सिस्टम रखना है इन्हों को तो यह होल और होल फास वगएरा इन्होंने यह लगा रखे हैं यह देखे हर फिलर में इनका यही है क्योंकि जो उपर ट्रेक वगएरा पड़ेगा न उस ट्रेक के कसाओ के लिए और बहुत सारी चीजें हैं मतलब जो क्योंकि मैंने रिसर्च की हुए इसलिए मैं बता रही हूं आपको शायद हो सकता है गलत भी हूं मैं लेकिन फिर बे कहीं न कहीं है जो होल फास वगएरा या फिर यह जो नट्स वगएरा देखा है न यह कहीं न कहीं ट्रेक से कनेक्टेड होंगे और यह देखे यह और फ्रेंड्स यहां पर हम आप लोगों को कल्यानपूर मेट्रो इस्टेशन का जो स्टेयर्स है जो अभी स्टेयर्स बना नहीं है तो वो स्टेयर्स का जो इनिशियल प्रोसेस है वो मैं दिखाने के कोशिश कर रही हूं कि देखे कितना ही हार्ड प्रोसेस है और इन लोगों ने मतलब अभी गड़ा खोद करके जालवाल बिचा रखा है बहुत ही अच्छे तरीके से और ये देखिए उपर मैं दिखा रही हूँ ये कल्यानपूर मेट्रो स्टेशन का आउटर व्यू है इस तरह से ये आपनों को क्लियर हो जाएगा कि ये कल्यानपूर मेट्रो स्टेशन की ही स्टेयर्स वगेरा हैं जिनका ये अभी प्रोसेस चल स्टेयर्स को बनाने का काम चल रहा है यहाँ पे जिसमें इन लोगों ने जालवल बिच्छा रखा है और अभी भी मतलब कहीं न कहीं इसमें जाल वगेरा विच रहा है कुछ सरीया काटी जा रही है तो इस तरह से भी काम चल रहा है तो अभी फिलहाल ये नीचे का काम चल जिसको बोलते हैं new बनाना तो मतलब अभी ये इस सरे से new बना रहे हैं इसको इतना मजबूत कर देंगे कि उसके बाद में ये ऊपर से stairs वगएरा जो भी देंगे तो दिक्कत नहीं होगे तो फिलाल अभी ये नीचे की new बन रही है जिसको बहुत ही घने जाल से लोग बना रह ही है तो यह हो सकता है कुछ एक दो दिन में complete हो जाएगा क्योंकि काम बहुत ही तेजी से चल रहा है और यह लोग अभी मशीन से अपना तारवार की कटाई बटाई कर रहे हैं जो सरीया पड़ी हुई है तो यह है कल्यानपूर मेट्रो इस्टिशन का आउटर विव और यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है और यह होप की पसंद आया होगा अच्छा लगा हो तो फ्लीज लाइक शेर कर दीजे लास्ट ऑफ द लाइन मैं हमेशा बोलती हूं और फिर बोलूंगी कि वीडियो को लाइक कर दीजे शेर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब अपडेट है तो चले चाहिए